हेलो गाइस, हम बात करने वाले हैं डाबर इंडिया इस कंपनी के बारे में। इस कंपनी का कंसोलिडेटेड रिजल्ट आप लोगों के सामने प्रेजेंटेड है। सारी अमाउंट्स और करोड़ में बताई गई है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर रिजल्ट को कंपेयर करेंगे। ये इस क्वार्टर का रिजल्ट, ये पिछले क्वार्टर का रिजल्ट, ये पिछले साल सेम क्वार्टर का रिजल्ट देखने को मिल जाता है। कंपनी की इनकम की बात करें तो revenue from operation and other income को मिलाकर कंपनी का total income two thousand seven hundred ninety eight point five two crore rupees का कंपनी का टोटल इनकम है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर कंपनी की इनकम है वो कम होती हुई नजर आ जाती है। बाकी पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कंपनी की इनकम में बढ़ोतरी हुई है। बाकी इस कंपनी के एक्सपेंस की बात करें तो कॉस्ट ऑफ रॉ मटेरियल के अंदर purchase of stock in trade and अलग अलग एक्सपेंसेस को मिलाकर कंपनी का टोटल एक्सपेंस यहाँ पर two thousand four hundred two point zero eight crore rupees का कंपनी का टोटल एक्सपेंस है। जिस प्रकार से कंपनी की इनकम में उतार चढ़ाव है ना, वैसे ही यहाँ पर कंपनी के एक्सपेंस भी उतार चढ़ाव भरे ही देखने को मिल जाता है। बाकी इस कंपनी के नेट प्रॉफिट की बात करें तो टैक्स एंड एक्सपेंशियल आइटम काटने के बाद कंपनी ने 292.78 करोड़ रुपीस का नेट प्रॉफिट जनरेट किया है, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर और पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले दोनों ही जगह पर डाउन होता हुआ नजर आ रहा है, कम होता हुआ नजर आ रहा है नेट प्रॉफिट, ठीक है। बाकी इस कंपनी के ईपीएस की बात करें तो 1.69 रुपीज़ का कंपनी का ईपीएस ट्रेड हो रहा है। यहाँ पर कंपनी का जो ईपीएस है वो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर कम हुआ है। बाकी पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले थोड़ी बहुत बढ़ोतरी होती हुई नजर आ जाती है। ओवरऑल जो रिजल्ट है इस कंपनी का मेरे हिसाब से एक डिसेंट रिजल्ट है। एक्सपेक्टेशन से कंपनी ने खराब परफॉर्मेंस किया है, इसलिए इस कंपनी के शेयर में इन्वेस्टेड हो और शॉर्ट टर्म के लिए खरीदा था तो अभी आप लोग प्रॉफिट में हो, प्रॉफिट को बुक करके चल सकते हो, ठीक है। बाकी यार इस कंपनी ने अपने शेयर होल्डर्स को दो रुपये सात पैसे पर शेयर का, सॉरी दो रुपये सत्तर पैसे पर शेयर का डिविडेंड भी अनाउंसमेंट किया है, जिसकी record date and ex date company आने वाले यहाँ पर एनुअल जनरल मीटिंग के अंदर कंपनी बता देगी, ठीक है। तो बस आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। गुड बाय ऑफ गुड बाय, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.